Hello viewers, dawatekhana में आप सभी का स्वागत है और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बॉयल अंडे की एक यूनिक रेसिपी। बॉयल अंडा खा के आप बोर हो चुके हैं तो बॉयल अंडे को चाइनीज़ स्टाइल में हम बनाने जा रहे हैं, जिसका नाम है egg chilli. ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छी बनती है, ये बच्चों को भी बहुत ही पसंद आएगी। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो फटाफट से इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी हर लेटेस्ट वीडियो आप तक पहले पहुंचे। झटपट से बन जाने वाली egg chilli recipe हम बनाना शुरू करते हैं। Egg chilli बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एग लिया है और इसे मैंने बॉईल करके एक एक को चार पीस में कट कर लिया है। यहाँ मैंने छः से सात एग लिया है। उसके बाद हमने दो चम्मच कॉर्नफ्लोर चाहिए और नमक स्वाद के अनुसार, दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और दो बड़े चम्मच मैदा, एक चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच रेड चिली पाउडर। तो सबसे पहले हमें इसका बैटर तैयार कर लेना है। तो एक बाउल में मैं दो चम्मच मैदा और दो चम्मच कॉर्नफ्लोर को ऐड करूँगी और उसके बाद दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, रेड चिली पाउडर और जीरा पाउडर और नमक इसमें एक चम्मच हम ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे ऐड कर लें। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लें और थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें ऐड करते जाएं और इसे मिक्स करते जाएं। इसका बैटर हमें पकोड़े के बैटर की तरह ही बनाना है, तो इसे थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते जाएं और इसका बैटर हम रेडी कर लें। ध्यान रहे ज़्यादा बैटर हमारा पतला ना हो। तो हमारा बैटर यहाँ पर रेडी हो चुका है। तो अब हम सूखा मैदा लेंगे और इसके अंदर हम सभी अंडे को कोट कर लेंगे। ऐसा करने से इसकी जो कोटिंग है बहुत ही अच्छी आएगी। तो एक एक करके सभी अंडे को हम इस तरह से कोट कर लिया है। अब हम हमारे बनाए हुए बैटर में इसे हम ऐड करेंगे और एक चम्मच की मदद से हमें इसे अच्छी तरह से ऊपर नीचे अपना बैटर लगा देंगे। अब हम इसे डीप फ्राई करना है। तो ऑयल हमारा अच्छा गर्म हो चुका है, तो हमें इसे एक एक करके हम सभी अंडे को इसमें ऐड कर देंगे। आप ये काम चम्मच की मदद से ही करें। तो इस तरह से हम सभी अंडे को एक एक करके इसमें डीप फ्राई कर, कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सभी अंडे डीप फ्राई कर लिए हैं और इसे हमें टिश्यू पेपर में निकाल लेंगे। तो इस तरह से हम सभी अंडे को फ्राई कर लेंगे।
सभी अंडे को हमने अच्छे से डीप फ्राई कर लिया है। डीप फ्राई करने के लिए हमें दो से तीन मिनट लगेंगे। तो अब हम इसकी ग्रेवी तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है और उसमें दो बड़े चम्मच ऑयल को गरम कर लिया है और आठ से दस लहसुन की कली है जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। ये थोड़ा सा फ्राई हो जाए तो इसके अंदर हम एक ऑनियन ऐड करेंगे जो बारीक चॉप कर लिया है मैंने इसे भी। और ये थोड़ा सा सौटे हो जाए तो इसके बाद हम शिमला मिर्च ऐड करेंगे। ये भी एक छोटा शिमला मिर्च है। और इसके बाद जब ये थोड़ा सा फ्राई हो जाए तो इसके अंदर हम ऐड करेंगे छोटे पीस में कट किए हुए टमाटर। यहाँ पे मैंने एक टमाटर को यूज़ किया है। एक मिनट के लिए इसे फ्राई होने दें। फ्राई हो जाने के बाद यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच कैबेज ऐड किया है। कैबेज को बारीकी चॉप कर ले और इसके अंदर एक चम्मच हमें नमक ऐड करना है और एक चम्मच यहाँ पे मैं रेड चिली सॉस ऐड कर रही हूँ और एक चम्मच सोया सॉस। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लें। इसके बाद हम यहाँ पे टमाटो केचप, यहाँ पे दो चम्मच टमाटो केचप ऐड करूँगी। आप इसमें विनेगर का या फिर इसमें अजीनोमोटो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसे अवॉइड किया हुआ है। अब जिस बैटर में हमने एग को फ्राई किया था वो बैटर यहाँ पे मैंने बचा लिया है। अगर ये बैटर आपका बचा नहीं है तो आप कॉर्नफ्लोर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके अंदर हम ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। और इसमें हमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है। तो एक करे एक कप के करीब मैंने यहाँ पे पानी ऐड कर दिया है ताकि हमारी सभी सब्जियाँ हैं जो अच्छे से पक जाए। अब इस तरह से हमारी सभी सब्जी बहुत अच्छे से पक चुकी है। तो इसके अंदर हमारे फ्राई किए हुए अंडे ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये सभी काम आपको हाई फ्लेम पे ही करना है। अच्छे से मिक्स करते जाएं ताकि अंडे में सभी सब्जी की कोटिंग बहुत ही अच्छे से लग जाए। अब इसके अंदर हम हरा धनिया ऐड कर देंगे। आप हरी प्याज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर ले। अब गैस को बंद कर ले। egg chilli हमारा रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे सर्विंग प्लेट में ले लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, गर्मा गर्म egg chilli हमारा बनकर रेडी हो चुका है। ये बहुत ही टेस्टी बनती है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर ये रेसिपी आपको मेरी पसंद आए तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं एक अलग रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।